लेकिन बच्चन साहब का एक गाना जो मेरा गाया, मैं मेरा धुन में किशोर कुमार जी गाया था, वो पिक्चर में मैं भी गाया था, लेकिन ये गाना किशोर कुमार जी गाया था और ये धूप का साथ बहुत अच्छा था। धूप में निकला न करो रूप की रानी, गोरा रंग काला न पर जाए, मस्त मस्त आंखों से छलकाओ न मदिरा, मधुशाला में ताला न पर जाए।
मुझे ऐसा लगता है मेरे लिए गा रहे हो आप।
<laughs> Definitely Adaa, you are so beautiful and आपके लिए मैं एक लाइन बोलता हूँ।
Radio nasha फिर वही दीवानगी पर मैं हूँ अदा। Very good evening to you. और ये इवनिंग पर चार चांद लग रहे हैं because we have Bappi da in the studio.
Thank you.
Bachchan साहब एज अ सिंगर आपको कैसे लगते हैं, उनके सुर?
देखिए, सबसे बड़ी बात जो है, बच्चन साहब का अंदर तो एक गाने का बहुत बड़ा, अ, स्टाइल है जो आज से नहीं बहुत सालों से गाते हैं। जब, अ, नटवर लाल में गाना गाए थे, मेरे पास आओ, बट एक जो गाना है वो इतिहास, वो इतिहास ही रह जाएगा और कभी नहीं हो सकता है, कभी नहीं कोई बना सकता है। क्यों? अमिताभ बच्चन सबके लिए गाना गा रहे हैं, गाया, गा रहे भी अभी, लेकिन अमिताभ बच्चन एंड किशोर कुमार डुएट एक ही पिक्चर में आया था। फिल्म का नाम था शराबी। जहां चार यार मिल जाए ओही रात हो बिलजार, जहां चार यार। फिर से बच्चन साहब गाते थे, one o'clock in my house there is a cat there is a rat, खेल रहे थे डंडा गिल्ली। तो ये जो, ये जो याद, याद आ गया, दो माइक में किशोर कुमार माने किशोर मामा जी और अमिताभ बच्चन, दोनों अमिताभ बच्चन जी गा रहे, वो एक अलग ही था। आज, आज का संगीतकार, आज का सिंगर लोग कोई सोच ही नहीं सकता है ये जो एम्बियंस मैं ही हूँ जो मैं देख चुका हूँ। और बच्चन साहब का साथ मेरा ऐसा एक लिंक है, दोनों हम लोग ऐसा काम किया, बहुत सारा म्यूजिक डायरेक्टर काम किया, ऐसा नहीं है, लेकिन जैसा नमक हलाल वो हिस्ट्री रह गया। पग घुंघरू बांधे मेरा नाच थे, ये गाना 12 मिनट का गाना आज तक हिंदुस्तान में कोई फिल्म में नहीं आया। और 12 मिनट का गाना एक ही हीरो, जो सुपरस्टार हीरो अमिताभ बच्चन ही कंट्रोल किया, जो देख, देखने के लिए आजकल दो मिनट का गाना भी बोर लगता है और बारह मिनट का गाना। Salute to Bachchan ji, salute to my producer director Prakash Mehra ji, outstanding. कैसे ये गाना हम लोग बनाया, चार दिन रिकॉर्डिंग हुआ था। जैसे उसमें कोई पार्ट है जैसे आपका तो ऐसा लग नहीं सपना, राम राम जपना पराया माल, एक स्टाइल अलग हो गया। फिर सा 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 गा गा रे रे सा नि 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 सा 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 पानी सा मा पानी रे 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 गा रे गा रे गा रे गा प प प प प मजा नहीं नहीं सा, एक अलग स्टाइल हो गया। फिर जब स्मिता पाटिल को देखते हैं, मौसम इश्क में मचले हुए अरमान है हम, दिल छीड़ के, क्या एक गाने में इतना वेरिएशन, पांच गाने का बराबर है ये गाना। तो ये बस I think Bachchan ji naturally great, क्या बोलेंगे, बस one and only Amitabh Bachchan ji जो किया था आउटस्टैंडिंग।
एब्सोल्युटली। और, uh, आपने उनके साथ इतने सारे गानों में काम किया है, any of your super favourite जो आपको लगता था this suits Amitabh Bachchan and his personality?
देखिए, मैं अभी भी ऑल ओवर वर्ल्ड कॉन्सर्ट करता हूँ। आज मैं न्यूयॉर्क पे हूँ, कल बेंगलोर में हूँ, अभी जयपुर में गया, थर्टी थाउजेंड पब्लिक था, Bappi Lahiri डिस्को स्टेशन, अभी जस्ट तीन दिन पहले। अभी मैं दो दिन हूँ इधर, कुछ फिल्म का रिकॉर्डिंग का काम चल रहा है, फिर मैं जाऊँगा दिल्ली, मेरा कॉन्सर्ट चलता है। लेकिन एक चीज़ मैं देखा, आज America, London, New Zealand, South Africa, any part of the world to Bombay, any जाएगा, चाहे जयपुर हो, चाहे हैदराबाद हो, चाहे कलकत्ता हो, मैं एक गाना जब गाता हूँ मेरा इतना खुशी होता है कि आजकल का गाना भी इतना पब्लिक याद नहीं रख सकते हैं। Inteha ho gayi बोल के मैं बंद कर देता हूँ, फुल थर्टी थाउजेंड क्राउड गाता है इंतजार की, मैं गाता ही नहीं। आईना वो खबर
मेरे यार की
ये हमें क्या हुई, बेवफा वो नहीं, फिर वजह क्या हुई, पब्लिक इंतजार की।
क्या हुई इंतजार की।
बस दिस इज, देखो मैं गल्पम हो गया बस। ये जो मैं सोचते रहता हूँ, आजकल का जो गाना है बहुत अच्छा है, सब लोग अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन क्या है ये जो लॉन्ग इनिंग्स, मैंने एक एक लाइन, अरे हमको क्या, हमको बहुत डर लगता है, मैं क्या बुक देख के गाता हूँ, तो मेरा इतना सारा गाना है। I have made six hundred fifty films, उसमें five hundred Hindi, hundred fifty Telugu, Tamil, Bengali, सब पिक्चर किया और सब सुपरहिट। मेरा ये इतना याद नहीं रहता है और मैं देखते रहता हूँ, पब्लिक को सब वर्डिंग मालूम है। जैसे एक गाना है मेरा, दे दे प्यार दे, पब्लिक बोलता है दे दे प्यार दे, दे दे प्यार दे, प्यार दे, प्यार दे रे, हमें प्यार दे।
प्यार दे दे,
मैं अभी न्यू जर्सी में, न्यूयॉर्क में, न्यू जर्सी में शो कर रहे थे, इसे डिस्को फेस्टिवल हो रहे थे, तो डे टाइम एकदम भरे हुए पब्लिक, पाँच हजार पब्लिक डे। मैं परफॉर्म कर रहे थे शाम को पाँच बजे, धूप था, तो मैंने पब्लिक का सामने जाके बोला, हम लोग तो नाइट में प्रोग्राम करते हैं, कॉन्सर्ट करते हैं, लेकिन डे में आदत नहीं। लेकिन बच्चन साहब का एक गाना जो मेरा गाया, मैं मेरा धुन में किशोर कुमार जी गाया था, वो पिक्चर में मैं भी गाया था, लेकिन ये गाना किशोर कुमार जी गाया था और ये धूप का साथ बहुत अच्छा था। धूप में निकला न करो रूप की रानी, गोरा रंग काला न पर जाए, मस्त मस्त आंखों से छलकाओ न मदिरा, मधुशाला में ताला न पर जाए।
मुझे ऐसा लगता है मेरे लिए गा रहे हो आप।
<laughs> Definitely Adaa, you are so beautiful. And आपके लिए मैं एक लाइन बोलता हूँ, तुम जो थक गई हो तो बाहों में उठा ले, हुक्म दो अभी पाल किला दे, पंथ है पथरीला पैदल न चलो तुम, अदा सुनो कहीं पाँव में छाला न पड़ जाए।
हाय हाय, ये क्या कर दिया आपने, <laughs> दिल में जगह बना ली आपने और भी ज्यादा। बप्पी दा, thank you so मच।
हम लोग तो आर्टिस्ट है, आर्टिस्ट का तो काम ही है बस। बस हम लोग इतना सालों से जो, जो भी गा, गाना गाते हैं, किसी को कल्पना करके ही गाते हैं, सोच के ही गाता।
बिल्कुल। एंड जब आप आर्टिस्ट की बात कर रहे हैं और हमने स्टार्ट किया था विद पग घुंघरू एंड किशोर दा and how you worked with him also, आप क्या कहना चाहेंगे आपका एक्सपीरियंस किशोर दा, उनका कोई गाना?
देखिए एक चीज बात है, अमित, अमित भी मेरा भाई है, लेकिन किशोर कुमार के लिए एक बात कहना चाहता हूं। लास्ट दस साल Bappi Lahiri एंड किशोर कुमार जो कॉम्बिनेशन, जो जो गाना हुआ, और मैं खुद सिंगर हूं, मैं उनके लिए मैं इतना कुछ देखा, सीखा।
जो कितना बड़े सिंगर थे, Kishore Kumar is one and only, एक ही पीस, वन एंड ओनली नहीं, एक ही पीस आए थे चले गए। जैसा एक है एमजे माइकल जैक्सन आए थे चले गया, कि मैं इंटरनेशनल काम करता हूँ, मैं सबका साथ जान पहचान है। किशोर कुमार जी का जो है इतना अलग स्टाइल में गाना, versatility in my film, I am telling you, like चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, करेक्ट, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, ये एक स्टाइल मामा का वॉइस चेंज कर दिया। उसके बाद सुनील दत्त सबका ऊपर गाया, अली रे अली रे होली, अली रे अली रे होली, अली मस्तानों की टोली, तूफान दिल में लिए, तो एक अलग हो गया। वही पिक्चर में देखिए और एक रोमांटिक गाना था राकेश रोशन एंड रीना राय का ऊपर, वो गाना नंबर वन में था उस टाइम। चलता ही जिया मेरा भीगी भीगी रातों में, आजा गोड़ी चोरी चोरी अब तो रहा नहीं जाए रे, हाय रे हाय रे हाय रे। अलग स्टाइल, सेवेंटीज का मैं बोल रहा हूँ, सेवेंटी फोर का गाना। उसके बाद थोड़ा आइए पीछे जाइए, मैंने आगे जाइए, प्यार मांगा है तुम्ही से ना इनकार करो, टोटली चेंज किशोर मामा का बाद। फिर एट्टीज का बाद जब जितेंद्र का एरा शुरू हुआ, अरे ताके हो ताके हो ताके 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 रे, जब से तू आंखों में झांकी, एक आंख मारू तो पर्दा घट जाए, दूजी आंख मारू कलेजा कट जाए। इसका पूरा स्टाइल ही चेंज। जो गाना आज सुपरहिट हुआ मेरा उलाला, उसका भी जो ओरिजिनल स्टाइल था, स्टाइल चेंज हुआ, लेकिन मेरा ही पिक्चर में था मावाली, उई अम्मा उई अम्मा उई अम्मा उई अम्मा, मुश्किल ये क्या हो गई, तेरे बदन से तूफान उठा तो सारी हवा हो गई, आहा आहा। ये क्या है? एक आर्टिस्ट से आप सोच नहीं सकते हैं कितना उनको वेरिएशन। फिर आप जाइए बच्चन साहब का गाना, मंजिलें और भी जगह है, रास्ते अपनी जगह। सीखना चाहिए हर आर्टिस्ट को, मैंने अभी एक इंटरव्यू में बोला, हर आर्टिस्ट को सीखना चाहिए कि खाली रोमांटिक गाना गाने से नहीं होता है, हर टाइप का गाना गाना पड़ता है। जैसे उन्होंने चमचका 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 वो भी गाना गाया, हाफ टिकट पे गाया, चलती का नाम गाड़ी में गाना सुनिए, पड़ोसन मेरे सामने वाली खिड़की में, इतना वेरिएशन कोई सिंगर आज तक ना नहीं कर सका। मैं खुद सिंगर हूँ, मैं संगीतकार बस सिंगर हूँ। आज भी मेरा गाना तूने मारी एंट्री आरे दिल में बजे घंटी अरे टन टन टन, ओ सोना ओ सोना तुम्हारा মনটা দিয়ে যাও তাড়াতাড়ি এসে যাও ओ सोना। अभी क्या है, मैं कोशिश करता हूँ, किशोर मामा का तो मैं पैर का धूल, छोटा सा धूल हूँ, बट उनको देख के मैंने बहुत सीखा जो कैसे वॉइस चेंज करके मूड के हिसाब से गाना बनाना पड़ता है।
क्या बात है। एंड I am sure काश की किशोरदा ये सब सुन पाते हैं, and I am sure all the किशोरदा फैंस
नहीं, मामा का आशीर्वाद है मेरा।
और ये हमारे सौभाग्य की बात है कि आप यहाँ आए और इतना सब हमारे साथ शेयर किया। Thank you so much Bappi da.
Thank you, thank you very much, thank you.
सबकी तरफ से, आप सबके, आपके फैंस की तरफ से a huge big hug to you.
अरे thank you, thank you and बहुत प्यार फॉर radio nasha.
Radio Nasha.